हेलो दोस्तों, आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे कक्षा बारह की मैथ की प्रश्नावली पाँच की विविध का सवाल नंबर इक्कीस। तो आइए शुरू करते हैं अपना सवाल नंबर इक्कीस। तो दोस्तों, सवाल नंबर इक्कीस है कि क्या एक ऐसे फलन का अस्तित्व है जो प्रत्येक बिंदु पर सतत हो परंतु केवल दो बिंदुओं पर अवकलनीय न हो? अपने उत्तर का औचित्य भी बताइए। तो सबसे पहले तो लिखते हैं इसका हल। तो सबसे पहले तो लिखते हैं इसका हल, यहाँ पर लिखता हूँ मैं हल। तो हमें मानना है कोई फलन, तो हम मान लेते हैं फलन एफ एक्स बराबर मापांक मापांक के अंदर एक्स माइनस एक प्लस में मापांक के अंदर एक्स माइनस तीन। तो ये फलन ये फलन एक्स बराबर एक पर व एक्स बराबर तीन पर अवकलनीय नहीं होगा, यानी इन दो बिंदुओं पर अवकलनीय नहीं होगा, लेकिन प्रत्येक बिंदु पर सतत होगा। और यही यही हमें पूछा गया था कि एक ऐसे फलन का क्या एक ऐसे फलन का अस्तित्व है जो जो सभी बिंदुओं पर सतत हो लेकिन केवल दो बिंदुओं पर अवकलनीय न हो। तो ये फलन सभी बिंदुओं पर सतत है लेकिन केवल दो बिंदुओं एक्स बराबर एक व एक्स बराबर तीन पर अवकलनीय नहीं है। इसी प्रकार हम अन्य फलन भी मान सकते हैं, जैसे एफ एक्स बराबर मापांक के अंदर एक्स माइनस दो प्लस मापांक के अंदर एक्स माइनस पाँच मान सकते हैं। इसी इसी प्रकार अन्य अन्य फलन भी मान सकते हैं। तो मैंने माना है एफ एक्स बराबर मापांक के अंदर एक्स माइनस एक प्लस एक्स माइनस तीन। तो यह फलन यह फलन सभी बिंदुओं पर सतत है और केवल दो बिंदु एक्स बराबर एक व एक्स बराबर तीन पर अवकलनीय नहीं है। लेकिन हमें प्रश्न में आगे भी पूछा है कि अपने उत्तर का औचित्य भी बताइए, अर्थात यह सतत क्यों नहीं है, वह सॉरी यह सतत क्यों है, वह अवकलनीय क्यों नहीं है, तो उसका हमें औचित्य भी बताना है, यानी उसका रीजन भी बताना है। तो मैंने माना है फलन, तो सबसे पहले तो इस फलन को हम टुकड़ों में तोड़कर लिखते हैं। तो फलन है हमारा एफ एक्स बराबर, अब इसको हम टुकड़ों में तोड़कर लिखते हैं कि कि जब x का मान जब जब x का मान बड़ा होगा या बराबर होगा तीन के, कि जब x का मान हम तीन से बड़ा लेंगे या तीन के बराबर लेंगे, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब x का मान तीन से बड़ा या तीन के बराबर रखेंगे तो ये हमारा प्लस में होगा और ये भी प्लस में होगा। जब x का मान तीन के बराबर या तीन से बड़ा रखेंगे तो ये भी प्लस में होगा हमारा और ये भी प्लस में होगा, तो ये हो जाएगा हमारा, दोनों प्लस में लेंगे तो ये हो जाएगा हमारा x प्लस एक्स यानी दो एक्स, दो एक्स और ये हो जाएगा हमारा माइनस का चार, माइनस का चार। तो ये हो गया हमारा जब कब, जब x का मान बड़ा है या तीन के बराबर है। अब लेंगे जब जब x का मान जब x का मान बड़ा है एक से या बराबर है या तीन से छोटा है, कि जब x का मान एक के बराबर या एक से बड़ा है वह तीन से छोटा है, तो यहाँ पर जब हम x का मान एक से बड़ा रखेंगे या एक के बराबर रखेंगे तो ये तो ये हमारा प्लस में होगा, लेकिन ये माइनस में जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा x माइनस एक, एक्स माइनस एक माइनस में ये हो जाएगा हमारा x माइनस तीन, तो ये हो जाएगा हमारा x माइनस एक। अब माइनस का अंदर गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा माइनस का x माइनस माइनस गुणा होकर ये हो जाएगा हमारा प्लस का तीन, तो ये हो जाएगा हमारा x प्लस का है ये माइनस का, तो ये कट जाएगा, ये बचेगा हमारा तीन माइनस एक यानी दो। तो जब x का मान एक से बड़ा होगा या बराबर होगा वह तीन से छोटा होगा तब हमारा एफ एक्स बराबर आएगा दो। अब लेते हैं जब जब x का मान जब x का मान हम लेते हैं एक से छोटा लेते हैं, तो जब x का मान एक से छोटा लेंगे तो तो ये भी हमारा माइनस में जाएगा, ये भी माइनस में जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस का माइनस का x माइनस एक और ये भी माइनस में होगा माइनस का x माइनस तीन, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस का x माइनस माइनस गुणा होकर ये हो जाएगा हमारा प्लस का एक। अब माइनस इस माइनस का भी अंदर गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा माइनस का x माइनस माइनस गुणा होकर ये हो जाएगा प्लस का तीन बराबर में ये हो जाएगा हमारा माइनस के दो एक्स प्लस में चार। तो इस प्रकार जब x का मान एक से छोटा होगा तब हमारा एफ एक्स बराबर होगा माइनस का दो एक्स प्लस चार। तो इस प्रकार हमने इस फलन को टुकड़ों में तोड़ लिया। अब जांच करेंगे हम सातत्य की, तो x बराबर लेंगे हम x बराबर एक के लिए, तो x बराबर एक के लिए, तो x बराबर एक के लिए एफ वन यानी x बराबर एक पर फलन का मान क्या होगा, तो हमारे पास फलन क्या है, फलन है हमारे पास मापांक के अंदर x माइनस एक, तो हम x, x की जगह रख देंगे एक, तो यहाँ पर x की जगह एक रखेंगे तो ये जगह हमारा मापांक के अंदर एक माइनस एक प्लस में मापांक के अंदर एक माइनस तीन, तो ये हो जाएगा हमारा एक माइनस एक यानी शून्य, ये हो जाएगा हमारा एक माइनस तीन यानी माइनस का दो, और मापांक लगा है तो माइनस दो कन्वर्ट हो जाएगा प्लस में, क्योंकि मापांक माइनस वाली संख्याओं को प्लस में कन्वर्ट कर देता है, तो ये हो जाएगा हमारा प्लस का दो। तो x बराबर एक के लिए फलन का मान आया हमारे पास दो। अब जांच करेंगे x बराबर एक के लिए दाईं सीमा व बाईं सीमा, बाईं सीमा, तो लिखेंगे x बराबर एक पर दाईं सीमा, तो दाईं सीमा को हम लिखते हैं limit limit x tends to, हमें जांच करनी है एक के लिए दाईं सीमा, तो एक प्लस एफ एक्स, तो ये हो जाएगा हमारा limit limit x tends to एक प्लस, तो एक प्लस के लिए एफ एक्स क्या है हमारा, एफ एक्स है हमारा दो, तो ये जगह हमारा दो, तो यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा, इसका मान हो जाएगा दो। तो इस प्रकार x बराबर एक पर दाईं सीमा आती है हमारे पास दो। अब जांच करेंगे हम बाईं सीमा, तो लिखेंगे x बराबर एक पर बाईं सीमा, बाईं, इसी प्रकार बाईं सीमा जांच करेंगे तो बाईं सीमा होती है हमारी लिमिट h tends, यहाँ पर x है हमारा, तो x tends to, x tends to एक, हमें जांच करनी है बाईं सीमा, तो माइनस लगा देंगे एफ एक्स बराबर लिमिट x tends to एक माइनस एफ एक्स। तो जब x का मान छोटा है एक से, x का मान, x का मान छोटा है एक से, तब हमारा फलन है माइनस का दो एक्स प्लस चार, तो ये हमारा माइनस का दो एक्स प्लस चार। तो अब यहाँ पर x की जगह कर देंगे एक, तो x की जगह एक करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा माइनस का दो इंटू एक प्लस चार, तो ये हो जाएगा हमारा चार माइनस दो यानी दो। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि हम देखते हैं कि x बराबर एक पर फलन का मान आता है हमारे पास दो, x बराबर एक पर दाईं सीमा आती है हमारे पास दो, और x बराबर एक पर बाईं सीमा भी आती है हमारे पास दो। तो हम देखते हैं कि x बराबर एक पर फलन का मान व फलन की सीमा बराबर है, तो हम कह सकते हैं कि x बराबर एक पर यह फलन सतत होगा। तो लिखेंगे चूंकि, तो लिखेंगे चूंकि, चूंकि x बराबर x बराबर एक पर फलन का मान, फलन का मान व, व फलन की सीमा बराबर है, अतः, अतः यह फलन, अतः यह फलन x बराबर एक पर सतत होगा। तो यह फलन हमारा x बराबर एक पर क्या होगा, सतत होगा। यह फलन हमारा x बराबर एक व x बराबर तीन के अलावा अन्य सभी बिंदुओं पर सतत है, क्योंकि हमारा यहाँ पर फलन x बराबर एक पर व x बराबर तीन पर चेंज हो रहा है, तो अन्य बिंदुओं पर सतत है, ये तो हमें पता है। लेकिन हम यहाँ पर जांच करें x बराबर एक पर व x बराबर तीन पर, तो जब यह फलन x बराबर एक पर व x बराबर तीन पर भी सतत हो जाएगा तो ये हम कह सकते हैं कि यह फलन सभी संख्याओं के लिए सतत है। तो यह हम हमने यहाँ पर सिद्ध कर दिया कि x बराबर एक के लिए यह फलन सतत है। अब इसी प्रकार हम जांच करेंगे x बराबर तीन के लिए, तो यहाँ पर लिखेंगे इसी प्रकार, इसी प्रकार, इसी प्रकार x बराबर तीन के लिए। तो सबसे पहले तो देखेंगे x बराबर तीन के लिए फलन का मान, तो x बराबर तीन के लिए फलन का मान, तो यहाँ पर ये हमारा x बराबर x का मान तीन से बड़ा है या तीन के बराबर है, तो जब x का मान तीन के बराबर है तो फलन है हमारा दो एक्स माइनस चार, तो फलन है हमारा दो एक्स माइनस चार। तो x बराबर तीन के लिए फलन एफ एक्स है हमारा दो एक्स माइनस चार। तो हमें करना है x बराबर तीन, तो लिखेंगे जब जब x बराबर तीन तो x बराबर तीन करेंगे तो एफ थ्री हो जाएगा हमारा दो इंटू तीन माइनस चार बराबर छः माइनस चार यानी दो। तो एफ थ्री का मान आ रहा है हमारे पास दो। अब जांच करेंगे हम दाईं सीमा व बाईं सीमा, तो लिखेंगे x बराबर तीन पर तीन पर दाईं सीमा, तो x बराबर तीन पर दाईं सीमा चेक करेंगे तो दाईं सीमा होती है हमारी limit x tends to three positive f x, तो ये हो जाएगा हमारा लिमिट x tends to तीन प्लस एफ एक्स। तो एफ एक्स है हमारा जब x का मान तीन से बड़ा है, क्योंकि दाईं सीमा में मान तीन से बड़ा होता है, अर्थात जो हम संख्या लेते हैं उससे बड़ा मान लेते हैं। तो यहाँ पर तीन के लिए चेक करें तो तीन से बड़ा मान, तो हम देखते हैं कि यहाँ पर जब x का मान तीन से बड़ा है तब हमारा फलन है दो एक्स माइनस चार। तो यहाँ पर दाईं सीमा के लिए ये यहाँ पर फलन हो जाएगा हमारा दो एक्स माइनस चार। यहाँ से लिमिट सॉरी अब यहाँ पर ये x बराबर तीन मान यहाँ पर इस फलन में रख देंगे तो यह जगह हमारा दो इंटू एक्स की जगह रख दिया हमने तीन माइनस चार, तो यह जगह हमारा दो। तो इस प्रकार x बराबर तीन पर फलन का मान आ रहा है हमारे पास दो, दाईं सीमा आ रही है हमारे पास दो। अब जांच करेंगे बाईं सीमा, तो लिखेंगे x बराबर सॉरी x बराबर तीन पर तीन पर बाईं सीमा, तो बाईं सीमा चेक करेंगे तो बाईं सीमा में छोटा लेते हैं तो तीन तीन से छोटा के लिए तो हम देखते हैं कि जब x का मान x का मान तीन से छोटा यहाँ पर है, तो जब x का मान तीन से छोटा है तब फलन क्या है हमारा, फलन है हमारा एफ एक्स बराबर दो, एफ एक्स बराबर दो। तो यहाँ पर x बराबर तीन पर बाईं सीमा चेक करें तो लिमिट बाईं सीमा होती है limit x tends to three negative f x, तो ये हमारा limit x tends to three negative f x, तो x से तीन के छोटे मान के लिए एफ एक्स हमारा दो, तो यहाँ पर यहाँ पर x नहीं है तो यह जगह हमारा दो। तो इस प्रकार x बराबर तीन के लिए हमारी बाईं सीमा आती है दो, दाईं सीमा आती है दो और एफ एक्स बराबर तीन के फलन का मान भी आता है हमारे पास दो। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि x बराबर तीन पर भी यह फलन सतत होगा, क्योंकि x बराबर तीन पर फलन का मान व फलन की सीमा बराबर आ रही है, तो हम कह सकते हैं कि x बराबर तीन पर फलन क्या होगा, सतत होगा। तो लिखेंगे तो लिखेंगे चूंकि x बराबर तीन पर x बराबर तीन पर फलन का मान व फलन की सीमा सीमा बराबर है, अतः अतः x बराबर तीन पर फलन संतत होगा। तो इस प्रकार हमने सिद्ध कर दिया कि यह फलन x बराबर एक पर भी सतत है, तीन पर भी सतत है और अन्य बिंदुओं पर तो यह पहले से ही सतत था। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कि फलन एफ एक्स बराबर मापांक एक्स माइनस एक प्लस एक्स माइनस तीन सभी बिंदुओं के लिए सतत है। तो यहाँ पर लिखेंगे कि अतः फलन अतः फलन एफ एक्स बराबर मापांक एक्स माइनस एक प्लस मापांक एक्स माइनस तीन सभी सभी बिंदुओं पर सभी बिंदुओं पर संतत होगा। तो ये तो हमने सिद्ध कर दिया कि यह फलन सभी बिंदुओं पर सतत होगा। अब हम सिद्ध करेंगे कि यह फलन x बराबर एक पर व x बराबर तीन पर अवकलनीय नहीं है। तो हम x बराबर एक पर व x बराबर तीन पर अवकलनीय सिद्ध नहीं पर जांच कर कर सिद्ध करेंगे कि यह x बराबर एक पर व x बराबर तीन पर अवकलनीय नहीं है। तो हम जानते हैं कि किसी भी फलन की अवकलनीयता की जांच के लिए हम सबसे पहले एल एच डी यानी लेफ्ट हैंड डेरिवेशन निकालते हैं, फिर आर एच डी यानी राइट हैंड डेरिवेशन निकालते हैं। अगर दोनों बराबर आ जाते हैं तो वह फलन हम जिस पर जांच कर रहे हैं, जिस मान पर हम जांच कर रहे हैं, उस मान पर अवकलनीय होगा। तो हम यहाँ पर जांच कर, कर रहे हैं x बराबर एक पर x बराबर तीन पर। तो सबसे पहले तो जांच करेंगे x बराबर एक के लिए। तो लिखेंगे x बराबर एक के लिए के लिए अवकलनीयता की जांच। तो इसके लिए सबसे पहले तो निकालेंगे हम एल एच डी। तो लिखेंगे चूंकि एल एच डी यानी लेफ्ट हैंड डेरिवेशन, तो एल एच डी का सूत्र होता है हमारा limit h tends to zero f c f c minus h, c minus h, c वो होता है जिस पर हम अवकलनीयता की जांच करते हैं। तो यहाँ पर हम एक पर जांच करें तो सी का मान होगा हमारे पास एक, तो ये जो हमारा एफ एक माइनस एच माइनस होता है हमारा एफ सी, सी हमारा एक बटे में होता है माइनस का एच।
तो यहाँ से ये हो जाएगा हमारा limit h tends to zero. अब ये है हमारा एफ वन माइनस एच, यानी जो फलन है उसमें x की जगह हमें रखना है वन माइनस एच। तो ये हमारा फलन है, इसमें x की जगह रख देंगे हम वन माइनस एच, तो x की जगह वन माइनस एच रखेंगे तो ये जो हमारा मापांक x की जगह रखेंगे one minus h minus one plus, अब यहाँ पर रख देंगे x की जगह वन माइनस एच माइनस में तीन मापांक। अब ये हमारा माइनस का एफ वन, अब यानी x की जगह हमें रखना है वन, तो अब हम x की जगह रख देंगे वन। ये हमारा फलन है, x की जगह वन रखेंगे तो एक माइनस एक ये हो जाएगा शून्य। अब यहाँ पर x की जगह एक रखेंगे तो एक माइनस तीन यानी माइनस का दो, मापांक के कारण वो हो जाएगा प्लस का दो, तो ये हो जाएगा हमारा प्लस का दो बट्टे में हमारा माइनस का एच, माइनस का एच। तो ये हमारा limit h tends to zero, ये हमारा एक माइनस एक यानी शून्य और ये माइनस का एच, मापांक के कारण ये हो जाएगा हमारा प्लस का एच, प्लस का एच प्लस में ये हमारा एक माइनस तीन यानी ये हो जाएगा माइनस का दो, ये माइनस का दो माइनस का एच मापांक में और फिर है माइनस का दो, तो ये हो जाएगा हमारा बट्टे में है माइनस का एच। ये हो जाएगा limit h tends to zero h plus, अब इसमें भी माइनस है इसमें भी माइनस है, तो मापांक के अंदर हम इन दोनों में से माइनस कॉमन ले लेंगे, तो ये हो जाएगा दो प्लस एच और दो, दोनों के बाहर मापांक माइनस का दो बट्टे में है माइनस का एच, तो ये हो जाएगा हमारा limit limit h tends to zero zero h plus, अब यहाँ पर ये माइनस है और इस पूरे के बाहर मापांक है, तो ये हो जाएगा हमारा प्लस का दो प्लस एच, प्लस का दो प्लस एच माइनस दो बट्टे में है माइनस का एच, तो दो माइनस दो यानी शून्य, तो ऊपर हो गया हमारा एच प्लस एच यानी दो एच बट्टे माइनस का एच, तो ये हो गया हमारा limit limit h tends to zero, limit h tends to zero, ऊपर हो गया हमारा दो दो एच बट्टे में माइनस का एच, तो एच से एच कट जाएगा और ये बचेगा हमारा माइनस का दो, तो इस प्रकार ये आ गया हमारा माइनस का दो। तो एल एच डी आ गया यानी लेफ्ट हैंड डेरिवेशन आ गया हमारे पास माइनस का दो। तो अब हम ज्ञात करेंगे आर एच डी यानी राइट हैंड डेरिवेशन यानी दाएं पक्ष का अवकलन। तो R H D, R H D होता है हमारा limit limit h tends to zero f, वहाँ एल एच डी में था हमारा एफ सी माइनस एच, यहाँ पर होगा हमारा सी प्लस एच, सी है हमारा एक, क्योंकि हम एक्स बराबर एक पर जांच कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा हमारा एक प्लस एच माइनस में एफ सी, सी है हमारा एक बट्टे में वहाँ पर था हमारा माइनस का एच, अब यहाँ पर आएगा हमारा प्लस का एच, तो ये हो जाएगा limit h tends to zero. अब उसी प्रकार फलन में x की जगह मान रखना है हमें वन प्लस एच, तो x की जगह रख देंगे वन प्लस एच, तो ये हो जाएगा हमारा one plus h minus one plus में one plus h minus three minus अब यहाँ पर फलन में रख देंगे x की जगह एक, तो एक रखेंगे तो एक माइनस एक शून्य, ये हो जाएगा एक माइनस तीन यानी माइनस का दो, मापांक के कारण ये हो जाएगा हमारा प्लस का दो, तो ये हो जाएगा प्लस का दो बट्टे में है हमारा एच। तो ये हो जाएगा limit h tends to zero, एक माइनस एक यानी शून्य और प्लस का एच, तो ये हो जाएगा हमारा प्लस का एच प्लस में एक माइनस तीन यानी माइनस का दो, माइनस का दो और ये हमारा एच, तो ये हो जाएगा हमारा एच माइनस दो, बाहर है हमारा माइनस का दो बट्टे में हमारा एच। ये हो जाएगा हमारा limit h tends to zero h plus, अब इन दोनों में से माइनस कॉमन ले लेंगे तो माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये बन जाएगा हमारा माइनस का एच प्लस का दो, प्लस का दो दोनों के बाहर मापांक है और माइनस में हमारा दो बट्टे में हमारा प्लस का एच, तो ये हो जाएगा हमारा limit h tends to zero h plus, ये माइनस इन दोनों ब्रैकेट के बाहर है और बाहर मापांक है तो ये हो जाएगा हमारा प्लस में, तो ये हो जाएगा हमारा प्लस का minus h plus three, sorry plus में दो माइनस का दो बट्टे में हो जाएगा हमारा h. Limit h tends to zero h tends to zero, ये हमारा एच माइनस एच यानी शून्य और ये हमारा दो माइनस दो यानी शून्य, तो शून्य बटा एच यानी शून्य, क्योंकि हम जानते हैं कि शून्य में किसी भी संख्या का भाग देने पर उत्तर शून्य ही आता है, तो ये हो जाएगा हमारा शून्य, तो ये पूरा हो जाएगा हमारा शून्य। तो इस प्रकार आर एच डी आ गया हमारे पास जीरो और एल एच डी आया था हमारे पास, एल एच डी आया था हमारे पास माइनस का दो। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि एल एच डी व आर एच डी बराबर नहीं है, तो हम कह सकते हैं कि दिया गया फलन एक्स बराबर एक पर अवकलनीय नहीं होगा। तो लिखेंगे चूंकि एक्स बराबर एक पर एल एच डी यानी लेफ्ट हैंड डेरिवेशन बराबर नहीं है आर एच डी के यानी राइट हैंड डेरिवेशन के, तो लिखेंगे अतः, अतः दिया गया फलन एक्स बराबर एक पर अवकलनीय नहीं है, एक्स बराबर एक पर अवकलनीय नहीं है। तो इस प्रकार यह फलन x बराबर एक पर अवकलनीय नहीं है। अब इसी प्रकार हम x बराबर तीन पर जांच करेंगे, एल एच डी व आर एच डी ज्ञात करेंगे, तो हम देखेंगे कि x बराबर तीन पर भी हमारा L H D, L H D व आर एच डी बराबर नहीं आएगा, तो हम कह सकते हैं कि यह फलन x बराबर तीन पर भी अवकलनीय नहीं होगा। तो इसी प्रकार हम ज्ञात कर लेंगे, तो लिखेंगे इसी प्रकार, इसी प्रकार x बराबर तीन पर, तीन पर भी दिया गया फलन, फलन अवकलनीय, नहीं होगा। तो इस प्रकार तीन पर भी यह फलन अवकलनीय नहीं होगा। तो हमारा सवाल था, हमारा सवाल है कि क्या एक ऐसे फलन का अस्तित्व है जो प्रत्येक बिंदु पर सतत हो। तो हमने माना था एफ एक्स बराबर मापांक एक्स माइनस एक प्लस में एक्स माइनस मापांक एक्स माइनस थ्री, तो यह फलन प्रत्येक बिंदु पर सतत है, ये हमने सिद्ध कर दिया, परंतु केवल दो बिंदुओं पर अवकलनीय नहीं है। यह भी हमने सिद्ध कर दिया कि x बराबर एक पर अवकलनीय नहीं है और x बराबर तीन पर भी अवकलनीय नहीं है। तो इस प्रकार ये था हमारा सवाल नंबर इक्कीस।